तो मेरे चनल में आप सभी का स्वागत है तो आज आपके लिखा हैं बहुत ही टेस्टी रेस्पी तो उस रेस्पी को हम बहुत ही टेस्टी बनाएंगे तो चलिए उसके हम करते हैं त्यारी बाते दो हम बात में भी कर लेंगे तो हमने लिए हैं दो आलू और आलू हैं काफी बड़े तो इंको छील लेती हैं पहले इसको चिक्क्ल लटाएंगे उपर कि इसको साफ करके धो लेते हैं लोकी ल्या让 तो मैं न elia machine ट쬲ों से हम इस आलुकी चिफ्च जैसे इसको काटेंगे तो मसीन से हम इस आलू की चिफ्स जैसे ही इसको काटेंगे जैसे चिफ्स निकालते हैं बिल्कुल ऐसे ही हमें निकालने हैं तो हम दिखाते हैं आपको कि आलू हमारे किस तरीके से कटिंग हुए हैं तो इस तरीके से इसमें जो लेयर सी बन गई है इसको हम इसी तरीके से अल अलग हो रहा है तो देखिए चक्कू से भी इस तरीके से हम थोड़ा सा चक्कू लगाते जाएंगे और इसको अलग हटाते जाएंगे तो सारी ही ना नमकीन अलग हट जाई बिल्कूर अलग हो गए ना आलू के जो चिप्स पतले-पतले हमने बनाए हैं तो मैंने इसी तरीके सारे आलू को काट लिया है और देखिए कितने सारे से हमारे बन गए है चौमीन जैसे पतले-पतले चिप्स से तो इसकी नमकीन बनाएंगे तो उससे पहले इसको नमक के पानी में डालेंगे जिससे इसका मॉस्चर सारा ही निकल जाए और नमकीन बनेग लगवक्त 10 मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए हम रखेंगे तो इसे डग कर लेते हैं तो जब तक हम पानी को गरम करते हैं पानी में जब तक वाल आता है तो दस मिनट भी हो गए हैं तो इसको निकाल कर और हम डाल देते हैं इससे सिर्फ एक वाल आने तक ही इसको पकाएंगे सिर्फ वाप में ही हमें पकाना है नहीं तो यह ज्यादा ओवल जाएंगे तो बेकार हो जाएंगे तो हमारे अच्छे नहीं बनेंगे जो हम बना रहें नमकीन इससे आने में दोसे चार मिनट लगेंगे वस एक कॉबाल आ गया है और गये विवाप में नहीं बनी हैं तो बिल्कुल ठीक बन कर तयार हो गई तो इसको निकाल लेते हैं निकाल कर इसका सारा ही पानी हमें निकाल देना है अच्छे से तो इसको हम दूप में इसको सुकने के लिए डालेंगे थोड़ा से इसमें दूप लगाएंगे आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी सुका सकते हैं तो लगवग 8 गंटे इसे लगेंगे और आप दूप में च्टिसे डालेंगे तो 3-4 घंटे में एस्सुक जाते हैं से हम इसुक अगरने के लिए और 3-4 घंटे वाद इसको देखते हैं में इसको तो देखे कितने अच्छे लग रहे हैं तो तो 3-4 एस twin करम देखा है तो आस आरा हमारे चाहीं हमारा तो इसको बाद में निकाल लेंगे तो फटा फटा इसको निकाल भी लेते हैं तो मैंने दो आलू के ना जो नमकीन बनाया था दो आलू का तो मैंने कहा चलो आपके साथ इस वीडियो को शेयर करते हैं तो हम इसी तरीके से और भी रखे हैं जो मैंने आलू आली से सारी मैंने इसको निकाल लिया है वो कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में तो बस इसे थोड़ा सा चट पटा और इस पासी बनाना है में तो हम डालेंगे चाट मसाला और नमक मैंने डाल दिया है और इसके आप अपने घर पर इस तरीके से नमकी जरूर बनाईए बहुत ही ज़्यादा सब्सकुराद ऑट है अच्छी लगने वाली यह टेश्टी भी है अगर आप कहें तो इसे क्रशच करके भी हम ढटाते है तो देखिए हमारी इनमकील बहुत ही टेश्टी अच्छी लग रही हम तो आपको भी पसंद जरूर आएगी नमकीन तो देखा ना आपने इसका किरंच कितना अच्छा आया है तो आपको अगर यह रस्पी अच्छी लगी हो नमकीन हमारी पसंद आई हो तो आप भी अपने बच्चों के लिए जरूर बनाईए अगर आपको रस्पी पसंद आई हो तो उसको लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलिए और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आकर को साथ में दबा देजिए तब ही तो निव रस्पी आप तक सबसे पहले आएगी तो फिर मिलेंगे निव स्थी के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ